बॉलिवुड और साउथ फिल्मों की जानीमानी आक्ट्रेस हैं तापसी पन्नू साउथ फिल्म इंडस्ट्री में एक सफल अभिनेत्री बनने के बाद तापसी पन्नू ने बॉलिवुड इंडस्ट्री में कदम रखने का फैसला किया था एक अगस्त को तापसी का जनम दिन होता है इस साल तापसी अपना 34 वा जनम दिन बनाने जा रही है तापसी के जनम दिन के खास मौके पर हम आपको उनसे जुड़े कुछ खास और अनसुने किस से बताने जा रही है तापसी का जन मेंक अगस्ट 1987 को दिल्ली के एक सिख परिवार में हुआ था उनके पिता दिल मोहन सिंग पन्नू एक बिजनसमेन है और उनकी मा निर्वल जीत पन्नू एक हाउस वाइफ है तापसी के एक छोटी बहन शगुन पन्नू भी है आठ साल की उम्र से ही तापसी ने कथक और भरत नाटियम सीखना शुरू कर दिया था तापसी ने अपनी पढ़ाई दिल्ली के एक पब्लिक स्कूल से की है इसके साथ उन्होंने गुरूतेक बहदूर इंसिट्यूट अफ टेकनॉलीजी से कम्प्यूटर साइंस में इंजिनिरिंग की पढ़ाई की है इंजिनिरिंग के बाद तापसी की इच्छा MBA करने की थी लेकिन उन्हें अपनी पसंद का कॉलेज ने ही मिला जिसके चलते उन्होंने बतौर सौफ्ट्वेर इंजिनियर काम करना शुरू कर दिया तापसी ने करीब 6 महिने तक नौकरी की आक्टिंग में आने से पहले तापसी पन्नू ने काफी समय तक मॉटलिंग भी की मॉटलिंग की दुनिया में काम करने के बाद तापसी को साउथ फिल्म इंडस्ट्री से ओफर आने लगे जिसके बाद तापसी ने अपने अभीने करियर की शुरुआत साल 2010 में रागवेंदर राव की तेलकू फिल्म जुमंडी नादम से की थी ये फिल्म सूपर हिट हुई और कुल 6 नेशनल अवार्ड्स फिल्म को मिले तापसी में साल 2013 में बॉलिवुड फिल्म चश्मे बद्दूर से डेब्यू किया भले ही इस फिल्म को बॉक्स ओफिस पर सफलता नहीं मिली लेकिन तापसी सबकी नजरों में आ गई थी हाला कि अपनी असली पहचान तापसी को निर्देशक सुजीत सरकार की फिल्म पिंक से मिली इसमें उनके किरदार को दर्शोकों के साथ साथ क्रिटिक्स ने भी खूब सराहा इस फिल्म के बाद बेबी, नाम शबाना, जुडवाटू, सूर्मा, दगाजी अटाइक, पिंक, मनमर्जियां, बदला और मुल्क जैसी शांदार फिल्मों में उन्होंने काम किया प्रोफेशनल लाइफ के अलावा तापसी नीजी जिन्दिगी को लेकर भी चर्चा में रहती हैं तापसी इस समय बेन मिंटन खिलाडी मैथियस बॉय के साथ रिलेशन्शिप को लेकर चर्चा में हैं भले ही दोनों ने अभी तक अपने रिष्टे को ओफिशल नहीं किया है लेकिन तापसी और मैथियस का ये रिलेशन उनके बिना किसी ओफिशल अनौंस्मेंट के जग जाहिर है फोशल मीडिया पर भी दोनों एक दूसरी के साथ फोटोज शेयर करते रहते हैं मूवीज और डेटिंग के अलावा तापसी कॉंट्रोवर्सी के चलते भी खूब सुर्ख्यों में रहती है जहां बीते साल तापसी के घर तीन दिन तक टेक्स चोरी के आरोप के मामले में आयकर विभाग ने छापे मारी की थी आयटी विभाग में 650 करोड के टेक्स अनियमिता के मामले में अनुराक कश्यप और तापसी पन्नू से पूछताच की थी इसके अलावाद तापसी और कंगना रनौत की जुबानी जंग भी खूब चर्चा में रही है दोनों आक्ट्रिस एक दूसरे पर आए दिन तंच कस्ते हुए नजर आती है इस बात से सभी वाकिफ हैं कि कंगना और तापसी के बीच पिछले एक साल से ट्वीटर पर जंग जल रही है आए दिन दोनों एक दूसरे के खिलाफ बयान देती हैं कुछ महीने पहले कंगना ने तापसी को बी ग्रेट आक्ट्रिस तक कह दिया था वर्क फ्रंट की बात करें तो हाल ही में तापसी पन्नू विकरांत मैसी के साथ फिल्म हसीन दिल्रुबा में दिखाई दी थी तापसी इसके अलावा फिल्म लूप लपेटा, जन गन्मन और शाबाश मिठु में नज़र आएंगी विरो रिपोर्ट E24